नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राहुल यादव और आप सभी का स्वागत है इन्वेस्ट राइट की एक नई वीडियो में। इन्वेस्ट राइट, यहाँ दोस्तों आप अपने पैसे को निवेश करने के नए नए तरीके सीखते हैं और मैं भी कोशिश करता हूँ कि बिल्कुल सिंपल और सरल भाषा में आपको ये सब चीज़ें समझा सकूँ। तो दोस्तों अगर इन्वेस्टमेंट को लेकर कोई कंफ्यूजन किसी तरह की आपके मन में हो तो आप लोग भी कमेंट करके अपना डाउट क्लियर करा सकते हैं। आपके टॉपिक पर भी वीडियो मैं ज़रूर बनाऊंगा। जैसे कि आज की जो वीडियो है वो भी एक कमेंट के ऊपर ही है और कमेंट जो मैंने पिक किया है वो देशमुख जी का कमेंट है, संपत देशमुख करके इनका नाम है। इनका कहना है कि सर ये 50 की एज है इनकी अभी और ये पाँच हज़ार रुपये महीना निवेश करके retirement planning अपना करना चाहते हैं, तो किस तरह से रिटायरमेंट की प्लानिंग की जा सकती है। तो दोस्तों आज की वीडियो में retirement planning को इतनी बढ़िया तरीके से समझाऊंगा, आप लोगों को सच में मज़ा आ जाएगा। और अगर आपकी एज 50 के आसपास की होगी तो बिल्कुल इस वीडियो को देखने के बाद आप लोग भी निवेश ज़रूर स्टार्ट कर देंगे, क्योंकि बहुत बड़ा निवेश करने के लिए नहीं कहूँगा, छोटे से SIP से अगर आप स्टार्ट करेंगे तो फ्यूचर में जो आपके प्लानिंग है रिटायरमेंट की वो बहुत अच्छी तरह से आप कर पाएंगे। लेकिन किसी भी टारगेट को अचीव करने के लिए प्लानिंग बहुत ज़रूरी होती है। अगर प्लानिंग अच्छी होगी तभी टारगेट तक पहुंचा जा सकता है, नहीं तो काफ़ी दिक्कतों का सामना हमें करना पड़ सकता है। देखिए एग्जाम्पल के लिए मानकर चलिए आप कोई नया मकान बनवा रहे हैं, अगर आपने प्रॉपर प्लानिंग करी है, उसका मैप बनवाया है, तब आपने मकान का काम स्टार्ट किया तो आप बड़े ईजिली तरीके से अपने मकान को बना लेंगे, आपका समय और पैसा दोनों बचेगा। लेकिन अगर आपने प्लानिंग नहीं की है, आपने डायरेक्टली ही बस दीवारें उठानी शुरू कर दी, मकान का निर्माण शुरू कर दिया, तो यहाँ आपको काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। कभी आपको लगेगा कि मुझे ये रूम यहाँ की जगह यहाँ रखना चाहिए था, बाथरूम मुझे इधर रखना चाहिए था, उसमें काफ़ी तोड़फोड़ और पैसा आपका समय और पैसा दोनों ही बर्बाद हो सकते हैं। इसलिए प्रॉपर प्लानिंग बनाइए, किसी भी चीज़ के लिए प्लानिंग बहुत ज़रूरी है, ये हमारी ज़िंदगी का एक बहुत ही अहम हिस्सा है। तो आज की वीडियो में भी हम प्लानिंग करना सीखेंगे, किस तरह से हम अपने रिटायरमेंट को सिक्योर कर सकते हैं, किस तरह से प्लानिंग उसके लिए हम कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, बिल्कुल सिंपल भाषा में आप लोगों को समझाऊंगा, तो बहुत ही ध्यान से देखिएगा। चलिए टॉपिक पहले मैं यहाँ लिख देता हूँ। टॉपिक है हमारा retirement planning. Retirement planning काफ़ी लोगों ने कहा है कि सर डिजिटल बोर्ड पर समझाइए, काफ़ी जो यूट्यूबर्स हैं उनकी वीडियो डिजिटल बोर्ड पर आती है तो काफ़ी अट्रैक्टिव लगती है। डिजिटल बोर्ड अभी नहीं है, जल्द ही मैं लूँगा, लेकिन मैं अपनी तरफ से कोशिश करता हूँ कि कंटेंट आपके लिए बढ़िया लेकर आऊँ, उसमें किसी तरह की कोई कमी ना रहे। तो retirement planning 50 की एज में किस तरह से की जा सकती है, देखिए या तो आप म्यूचुअल फंड में SIP के थ्रू निवेश कर सकते हैं। Simply large cap, mid cap, small cap में आप एक पोर्टफोलियो बना सकते हैं। जिस तरह से 50 की एज की मैं यहाँ बात कर रहा हूँ, आपको लार्ज कैप में लोकेशन ज़्यादा रखना है, मिड कैप और स्मॉल कैप में कम रखना है। इस तरह से एक बैलेंस पोर्टफोलियो बना सकते हैं। लेकिन अगर आप इस बैलेंस पोर्टफोलियो को नहीं बनाना चाहते तो सिंपली एक फंड आपको बताने वाला हूँ। SBI की तरफ से ये फंड आता है। फंड का नाम है SBI retirement benefit fund. ये आपके पैसे को अपने आप बैलेंस करके निवेश करेगा और आपको अच्छे रिटर्न्स बना कर देगा। समझते हैं कैसे। चलिए फंड का नाम पहले मैं लिख देता हूँ। फंड का नाम है S B I retirement, S B I retirement benefit fund. देखिए SBI की तरफ से काफ़ी बढ़िया ये फंड हमें देखने को मिलता है। ये एक सॉल्यूशन फंड है, ये डायरेक्टली आपको सॉल्यूशन दे रहा है रिटायरमेंट का कि आप किस तरह से अपने रिटायरमेंट को सिक्योर कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, इस फंड में निवेश आप लोग तभी करें जब आप अपने रिटायरमेंट के लिए पैसे को, मतलब अपनी प्लानिंग आप बना रहे हो। कारण क्या है, क्योंकि इसमें अगर आप बिना रिटायरमेंट के प्लानिंग के निवेश करेंगे तो मिनिमम पाँच साल के लिए आपका पैसा लॉक होगा। अगर आप रिटायरमेंट के लिए ही प्लानिंग बना रहे हैं तो ये फंड आपके लिए काफ़ी बेनिफिट वाला साबित हो सकता है, क्योंकि इसके नाम के आगे रिटायरमेंट जुड़ा है, थोड़े से भाव हमारे इसके साथ जुड़ जाते हैं और इस पैसे को हम रिटायरमेंट से पहले मेरे हिसाब से रिडीम नहीं करेंगे। हम मानकर चलेंगे कि ये तो मेरे रिटायरमेंट के लिए ही सिक्योर है। बाकी आप कुछ भी करते रहिए, अलग से एक SIP स्टार्ट कर लीजिए, लेकिन जब रिटायरमेंट की बात है तो एक फंड कम से कम अपने रिटायरमेंट के लिए आप बचा कर रखिए, ताकि जो रिटायरमेंट के बाद का टाइम है उसको भी आप सही तरह से जी सकें, उसके लिए आपको पैसों की कमी वहाँ ना हो। तो चलिए बात करेंगे S B I retirement benefit fund के बारे में। फंड साइज़ की बात करूँ, 2320 करोड़ रुपए का फंड साइज़ हमें देखने को मिलता है। इतना पैसा लोग इस फंड में इन्वेस्ट कर चुके हैं। एक्सपेंस रेशियो की बात करूं, 0.84% का एक्सपेंस रेशियो हमें यहाँ देखने को मिलता है। दोस्तों एक्सपेंस रेशियो वो खर्चे होते हैं जो एक म्यूचुअल फंड कंपनी द्वारा हमसे चार्ज करती है। चलिए आगे बढ़ते हैं, होल्डिंग्स की बात करते हैं। ये एक मेन पार्ट है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि अगर आप खुद से पोर्टफोलियो नहीं बनाना चाहते तो ये जो सॉल्यूशन फंड्स होते हैं ये आपको पोर्टफोलियो बैलेंस करके दे रहे हैं। जैसे कि रिटायरमेंट के लिए क्या आपके लिए सही हो सकता है, ये बैलेंस करेंगे तो यहाँ देखते हैं कि लार्ज कैप में कितना है, लार्ज कैप, मिड कैप और स्मॉल कैप, तीनों कैटेगरीज में निवेश है, लेकिन कितना कितना परसेंट यहाँ पैसा रखा गया है। लार्ज कैप में 56.46%। देखिए जैसा कि मैंने आपको बताया 50 की एज के बाद आपको लार्ज कैप में एलोकेशन ज़्यादा ही रखना चाहिए, तो यहाँ ऑटोमेटिकली 50% से ज़्यादा पैसा आपका लार्ज कैप में है, यानी कि इंडिया की टॉप 100 कंपनीज में ये पैसा जाएगा। मिड कैप में 25.51% और स्मॉल कैप में रखा गया है 11.8 एट परसेंट। तो पोर्टफोलियो काफ़ी सही तरह से बनाया गया है। 50 की एज के बाद वाकई आपको लार्ज कैप में लोकेशन ज़्यादा रखना चाहिए, वो यहाँ रखा गया है। मिड कैप में भी 25 परसेंट के आसपास है और स्मॉल कैप में भी कुछ पैसा रखा गया है ताकि आपके जो वो है पोर्टफोलियो है उसमें रिटर्न्स का थोड़ा सा तड़का लगाया जा सके। इस तरह से पोर्टफोलियो बनाया गया है। अगर आप होल्डिंग्स की बात करें, टॉप की होल्डिंग्स की मैं यहाँ बात कर रहा हूँ, H D F C bank, I C I C I bank, Maruti Suzuki India limited, Infosys limited, State Bank of India, in companies के स्टॉक्स में आपका मेजर पैसा निवेश किया जाएगा। तो काफ़ी बढ़िया होल्डिंग्स हैं। कंपनी वाइज मैंने आपको बताया, इतनी बड़ी बड़ी कंपनी के स्टॉक्स में पैसा निवेश किया जा रहा है तो बहुत ज़्यादा घबराने वाली बात भी यहाँ नहीं है। अगर मैं रिटर्न्स की बात करूँ, देखिए डायरेक्टली रिटर्न्स पर आते हैं। रिटर्न्स रिटर्न्स की अगर मैं बात करूं, देखिए इस फंड ने लास्ट के थ्री ईयर में, क्योंकि जो फंड की एज है अभी वो तीन साल पुरानी है केवल, ये फंड अभी केवल तीन साल पहले ही लॉन्च किया गया है। तीन साल में इस फंड ने 20 परसेंट से भी ज़्यादा के रिटर्न्स बनाकर दिए हैं। 22 परसेंट के रिटर्न्स जो अगर मैं देखूं लास्ट के थ्री ईयर में 22 परसेंट के रिटर्न्स इस फंड ने जनरेट किए हैं। तो रिटर्न्स काफ़ी शानदार ये फंड अभी बनाकर चल रहा है, क्योंकि इसकी होल्डिंग्स बहुत ज़बरदस्त है। और जब आप निवेश करेंगे तो मिनिमम 10 साल के लिए आपको निवेश करना ही है, क्योंकि retirement planning आप कर रहे हैं, तो ये फ्यूचर में आपको अच्छे रिटर्न्स बनाकर दे सकता है। अभी देखिए मानकर चलते हैं, जैसे कि सर ने मुझे सवाल किया था कि पाँच हज़ार रुपये महीना का मेरा निवेश है, पाँच हज़ार रुपये महीना का निवेश है सर का। अगर इस फंड में निवेश करते हैं रिटर्न्स बाईस परसेंट मिले, मैं मानकर चलता हूँ अगर पंद्रह भी मिल गए, चलिए हो सकता है कि बीस मिले, उन्नीस मिले, सत्रह मिले, चौबीस पच्चीस तक भी जा सकता है, लेकिन हम लोग केवल पंद्रह मानकर चलेंगे। पंद्रह सोलह परसेंट के रिटर्न्स, चलिए सोलह रख लेते हैं, पंद्रह अगर ज़्यादा, क्योंकि कुछ लोग कमेंट भी करते हैं कि सर आप कई बार ज़्यादा ही कम रख लेते हैं रिटर्न्स, रिटर्न्स तो म्यूचुअल फंड काफ़ी बढ़िया जनरेट कर रहा है। चलिए मैं यहाँ पर सोलह रख लेता हूँ, पंद्रह को रख छोड़ देते हैं। सोलह परसेंट के रिटर्न्स तो देखिए उम्मीद है कि इतने हमें यहाँ से देखने को मिल सकते हैं। और अगर हमें सोलह परसेंट के रिटर्न्स मिल जाते हैं, जो हमारी ड्यूरेशन है वो हमारी टेन ईयर्स की है, टेन ईयर्स की ड्यूरेशन है, तो हमें फाइनल अमाउंट क्या मिल सकता है और उस पैसे का फिर हम कैसे यूज़ करेंगे ताकि हमारे रिटायरमेंट के जो बाद का टाइम है वो हमारा अच्छा गुजरे। देखिए दोस्तों सीधा आ जाते हैं एसआईपी कैलकुलेटर पर। एसआईपी कैलकुलेटर, यहाँ जो हमारा एसआईपी का अमाउंट है five thousand rupees per month है। रिटर्न सोलह परसेंट के मैंने यहाँ रखे हैं और दस साल के लिए हम इसको निवेश कर रहे हैं। तो देखिए दोस्तों टोटल निवेश हमारा छः लाख रुपए का हो जाएगा, क्योंकि पाँच हज़ार रुपये महीना का निवेश है तो एक साल में जो हमारा इन्वेस्टमेंट है साठ हज़ार और दस साल में ये छः लाख रुपए हो जाएगा। तो छः लाख रुपए का निवेश सोलह परसेंट के हिसाब से अगर हमें रिटर्न मिलते हैं तो जो हमारी वैल्यू है चौदह लाख बयासी हज़ार रुपये बन जाएगी।
चौदह लाख बयासी हज़ार रुपये। ये आपको रिटायरमेंट के टाइम वैल्यू आपकी बन सकती है। अभी देखिए चौदह लाख बयासी हज़ार है, अब इसमें से कुछ टैक्स भी डिडक्ट होगा, कुछ एक्सपेंस रेशियो भी डिडक्ट होगा, उसके बाद फाइनली हमें क्या मिल सकता है। रिटर्न भी मैंने ऑलरेडी कम लेकर चला हूं मैं, हो सकता है कि रिटर्न्स आपको अट्ठारह उन्नीस तक मिल जाए फ्यूचर में, लेकिन फिर भी हम जस्ट एग्जाम्पल ले रहे हैं तो थोड़ा सा कम पर ही कैलकुलेशन करेंगे, ज़्यादा पर कैलकुलेशन नहीं करेंगे। अगर यहाँ चौदह लाख बयासी हज़ार की जगह मेरे हाथ में तेरह लाख रुपए भी बचते हैं, मान लीजिए तेरह लाख रुपए मेरे पास बचे, फाइनली चौदह बयासी मुझे मिले, कुछ मैंने टैक्स दे दिया, कुछ मेरा कट गया, कुछ डिडक्ट हो गया, जैसे भी तेरह लाख रुपए अगर मेरे पास बचते हैं तो इन तेरह लाख रुपए का फिर मुझे कैसे यूज़ करना है ताकि जो मेरा फ्यूचर है वो सिक्योर हो सके, सिक्सटी के बाद मुझे मंथली कुछ पैसा मिलता रहे। इसके लिए हमें क्या करना होगा दोस्तों, साठ लाख रुपए को एस डब्ल्यू पी प्लान में निवेश करना होगा। एस डब्ल्यू पी प्लान में अब देखिए, एस डब्ल्यू पी प्लान में जब आप निवेश कर रहे हैं तो काफ़ी सारे ऑप्शंस आपको मिलेंगे। आप किसी ब्लू चिप फंड में भी निवेश कर सकते हैं, आप किसी हाइब्रिड फंड में भी निवेश कर सकते हैं, आप कॉम्बिनेशन बनाकर भी निवेश कर सकते हैं, लार्ज एंड मिड कैप में भी निवेश कर सकते हैं। पंद्रह सोलह परसेंट के रिटर्न्स आपको वहां देखने को मिलते हैं। लेकिन मैं मानकर चलता हूं फ्यूचर में अगर आपको बारह परसेंट के रिटर्न्स भी मिल गए, देखिए रिटर्न्स में हमेशा कम ही लेकर चलता हूं, कैलकुलेशन थोड़ा सा कम पर ही मैं करता हूं। बारह परसेंट के रिटर्न्स भी अगर आपको मिल जाते हैं तब आपको मंथली कितना पैसा मिल सकता है। अब देखिए इसमें एक चीज़ और भी है दोस्तों, भले ही रिटर्न्स हमें बारह परसेंट के मिल रहे हैं, लेकिन हम बारह परसेंट को रिडीम नहीं करेंगे, हम रिडीम यहाँ थोड़ा सा कम करेंगे। वही सब कुछ प्लानिंग है, किस तरह से बनानी है उसको समझिए। देखिए हमारे पास जो पैसा है वो है तेरह लाख रुपए। हमें क्या करना है, तेरह लाख रुपए का नौ परसेंट रिडीम करना है। अब आप देखिए कैलकुलेटर पर आ जाइए, सीधा एक एक कैलकुलेशन एक एक रुपए की आपको बताऊंगा। तेरह लाख का, तेरह लाख का नौ परसेंट, तेरह लाख नौ परसेंट दोस्तों ये बन जाता है एक लाख सत्रह हज़ार रुपये। हमारे पास एक लाख सत्रह हज़ार रुपये सालाना आएंगे। हम इसको डिवाइड कर देते हैं ट्वेल्व से, यानी कि नौ हज़ार सात सौ पचास रुपये महीना यहाँ से रिडीम किया जा सकता है। कितना? नौ हज़ार सात सौ पचास रुपये। बहुत ही ध्यान से समझिएगा, कंफ्यूजन कहीं भी हो मुझे कमेंट कीजिएगा, मैं आपको ज़रूर रिप्लाई करूंगा। वैसे बिल्कुल सिंपल है, कोई कॉम्प्लिकेटेड चीज़ आपको नहीं लगेगी। मंथली नौ हज़ार सात सौ पचास हमने जहां एस डब्ल्यू पी प्लान में ये पैसा निवेश किया, बारह परसेंट का हमें रिटर्न मिल रहा है सालाना, लेकिन हमने रिडीम कितना किया, केवल नौ परसेंट। नौ परसेंट के हिसाब से नौ हज़ार सात सौ पचास रुपये हमें यहाँ मंथली मिलेगा। अब देखिए ड्यूरेशन, सिक्सटी की एज है आपकी, अब आप नौ हज़ार सात सौ पचास रुपये महीना आपको मिलना स्टार्ट हो जाएगा। कब तक आप लेना चाहेंगे? मैं मानकर चलता हूँ अगले बीस साल सफिशेंट है। देखिए सभी की एज अलग-अलग होती है, कोई इसके बारे में मैं कुछ कहना नहीं चाहूँगा, लेकिन हम इस एग्जाम्पल को अगले ट्वेंटी ईयर्स तक लेकर चलेंगे। ड्यूरेशन ट्वेंटी ईयर्स, क्योंकि कमेंट्स में लोग पता नहीं क्या-क्या लिख देते हैं। देखिए मैं अपनी तरफ से बहुत सही तरह से कोशिश करता हूँ आप लोगों को सही बिल्कुल समझाने की, लेकिन लोग कमेंट्स में फिर पता नहीं क्या-क्या लिखते हैं, इसलिए मैं उस बारे में बात नहीं करना चाहूँगा। डायरेक्टली प्लान की बात करूँगा। अगले बीस साल तक अगर आप इस प्लान को चलाते हैं, फाइनल अमाउंट आपको क्या मिलेगा? अब आप सोच रहे होंगे कि मैंने पाँच हज़ार रुपये महीना का निवेश किया, नौ हज़ार सात सौ पचास रुपये मैंने रिडीम भी कर लिया अगले बीस साल तक, तो मेरे पास फाइनल अमाउंट क्या आएगा? बिल्कुल आएगा। फाइनल अमाउंट आपके पास क्यों आएगा उसको समझिए। फाइनल अमाउंट आपके पास इसलिए आएगा क्योंकि आपको रिटर्न बारह परसेंट का मिल रहा था और आपने जो रिडीम किया वो केवल नौ परसेंट किया, यानी कि तीन परसेंट के हिसाब से आपका जो इन्वेस्टमेंट था वो भी यहाँ पर इंक्रीज होता चला गया। नौ हज़ार सात सौ पचास, बारह परसेंट और बीस साल। चलिए फाइनल जो आपको अमाउंट है वो यहाँ आपको मिल सकता है चवालीस लाख रुपए, चवालीस लाख। देखिए कितनी बढ़िया प्लानिंग है रिटायरमेंट की। अगर आपकी एज 50 के आसपास है तो आप बिल्कुल अपनी प्लानिंग बनाइए अच्छी तरह से, तब आपको एक अच्छे यहाँ पर बेनिफिट्स देखने को मिलेंगे, आपको मंथली पेंशन भी मिलेगी। अब समझिए आपने केवल पाँच हज़ार रुपये महीना से शुरुआत करी थी, केवल पाँच हज़ार रुपये महीना से आपने नौ हज़ार सात सौ पचास रुपये की पेंशन यहाँ बना ली अगले बीस साल के लिए, और बीस साल बाद भी वो पेंशन ख़त्म नहीं हुई, वो आपको चवालीस लाख रुपए और देकर जा रही है। इस तरह से प्लानिंग हमें ज़रूर बनानी चाहिए। मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में कहा था कि अगर प्लानिंग सही है ना, हम किसी भी टारगेट को अचीव कर सकते हैं। तो देखिए अगर आप लोग भी इस तरह से अपनी financial planning करना चाहते हैं, retirement planning करना चाहते हैं, तो बिल्कुल आप लोग एक बार इसको देख सकते हैं। और बाकी दोस्तों अगर आप लोग अपने बच्चों के लिए किसी भी तरह के कोई फाइनेंशियल गोल के लिए प्लानिंग करना चाहते हैं तो आप लोग भी कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं, आपके लिए भी इस तरह की वीडियो मैं ज़रूर बनाऊंगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि टॉपिक आपको पूरी तरह से क्लियर हुआ होगा। फिर भी कोई कंफ्यूजन हो आप मुझे दोबारा कमेंट कीजिएगा, रिप्लाई मैं आपको ज़रूर करूंगा। बाकी दोस्तों रिकमेंडेशन नहीं है, केवल एजुकेशनल पर्पस वीडियो आप लोगों के लिए बनाया गया है, क्योंकि म्यूचुअल फंड का जो भी निवेश है वो बाजार जोखिमों के अधीन होता है, इसलिए निवेश करने से पहले अपने रिस्क टॉलरेंस को आप ज़रूर देखें। बाकी दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल पर अगर आप नए हैं इसको भी सब्सक्राइब आप ज़रूर कीजिएगा। नमस्कार।